Welcome to the Pathshala. अभी हम बात करेंगे बुलेट ट्रेन की क्या भारत को ज़रूरत है, इस पे निबंध की। और जो आज का दूसरा निबंध होगा वो साइबर सुरक्षा पे है, जो आपको 11 बजे तक अपलोड होके मिल जाएगा। आप में से बहुत सारे लोगों ने मेरे से वन रैंक वन पेंशन पे, इलेक्शन रिफॉर्म पे और एक दो निबंध और मांगे, जैसे इसरो को लेके। तो मुझे लगता है कि इलेक्शन अभी हुआ है और इसरो का जो था सैटेलाइट 104 उन्होंने सफलतापूर्वक अंतरिक्ष में छोड़े हैं, तो इन पे लेटर आ सकता है, लेटर आने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। वन रैंक वन पेंशन अभी करंट में बर्निंग इशू नहीं है, था ये। तो ये दोनों आज जो मेरे essay हैं, इनके बाद बहुत ही कम चांसेस है कि मैं SSC CGL tier third के लिए और कोई essay दे पाऊँ, क्योंकि मैंने प्रॉमिस किया है कि मैं लेटर पे बात करूंगा एक वीडियो में। तो कल मैं लेटर पे वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं सिर्फ औपचारिक लेटर के फॉर्मेट की बात करूंगा, और वो बहुत छोटा वीडियो होगा जिसमें अगर आपके मन में फॉर्मेट को लेके कोई डाउट है तो वो सिर्फ क्लियर होगा। इससे ज़्यादा अभी टीयर थर्ड के लिए मैं आपकी मदद नहीं कर पाऊंगा। आप लोग में से जो भी CHSL descriptive की तैयारी के लिए ये निबंध देख रहे हैं, उनको अगर और निबंध चाहिए तो वो नीचे कमेंट सेक्शन में वो मेंशन कर सकते हैं। मैं 20 या 21 तारीख के बाद दोबारा निबंध बनाना स्टार्ट करूंगा। और जो CGL 2017 की तैयारी कर रहे हैं वो मेरे से किसी टॉपिक पे वीडियो मांग सकते हैं, चाहे वो इंग्लिश का हो, चाहे वो मैथ का हो, क्वांट का हो, करंट अफेयर्स का हो, जीके का हो, रीजनिंग का हो। आपको जो भी वीडियो चाहिए आप नीचे कमेंट सेक्शन में बोलिए, आप जो मांगेंगे मेरे से मैं 21 तारीख के बाद से आपको वो प्रोवाइड करूंगा। तो अभी बात करते हैं बुलेट ट्रेन की। टॉपिक है क्या भारत को सच में बुलेट ट्रेन की आवश्यकता है। ये सभी भी टॉपिक से डिफरेंट है क्योंकि इसमें आपको अपनी राय देनी है। सबसे पहले आपको ये जानना पड़ेगा, ये बताना पड़ेगा कि बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट है क्या, रेलवे की क्या कंडीशन है, बुलेट ट्रेन की वजह से क्या होगा। ओवरऑल जो है आपको तुलना करना होगा, फिर फाइनली कंक्लूड करना होगा। तो चलिए डिफाइन करते हैं कि क्या है बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट। ये हमारे वो फैक्टर्स हैं जो लगने हैं इस पे, ठीक है। सजेशन ये आपसे पूछा जा रहा है।
यह है इंट्रोडक्शन। भारत और जापान ने 12 दिसंबर 2015 को Mumbai Ahmedabad high speed rail परियोजना में सहयोग और सहायता के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया, जिसे आमतौर पर बुलेट ट्रेन के नाम से जाना जाता है। इसके बाद से सामान्य प्रतिक्रिया यह हुई है कि क्या भारत को ऐसे बुलेट ट्रेन की जरूरत है जो इतनी बड़ी लागत पर आते हैं तथा जिस लागत का इस्तेमाल बुनियादी ढांचे के सुधार के लिए अधिक विवेकपूर्ण रूप से इस्तेमाल किया जा सकता है। आपका निबंध ऐसा है कि आपको इंट्रोडक्शन कुछ इस तरीके से रखना पड़ेगा, हर जगह आपको क्वेश्चन पूछते हुए चलना पड़ेगा, बताते हुए चलना पड़ेगा। तो ये इंट्रोडक्शन के साथ एक क्वेश्चन ये है कि जो बुलेट ट्रेन इतनी ज़्यादा लागत पे आते हैं, क्या उन्हें लाने की ज़रूरत है? वही पैसा हम इस्तेमाल कर सकते थे बुनियादी ढांचा सुधारने में, उसके बाद बुलेट ट्रेन लाते तो ज़्यादा बेहतर होता। अब आगे बात करेंगे भारतीय रेलवे की मौजूदा स्थिति को देख देखें तो कुछ तथ्य जैसे मौजूदा बुनियादी ढांचा, विशेष रूप से ट्रंक मार्ग, यातायात का अधिक बोझ, तेज यात्रा गाड़ियां और धीमी मालगाड़ियों का सेम पटरी पर चलना को अनदेखा नहीं किया जा सकता। रेलवे अतिक्रमण का शिकार है, ऐसे में तेज ट्रेनों का चलना ट्रेनों का चलना कहां तक संभव हो पाएगा? भारत में अभी सबसे तेज ट्रेन भोपाल शताब्दी सिर्फ 150 किलोमीटर से दिल्ली से आगरा तक चलती है। ये जो ट्रेन है वो आप कंफर्म कर लीजिएगा कि यही वाली ट्रेन है कि कोई और भी ट्रेन है जो जिसकी स्पीड इससे ज़्यादा है, ठीक है, क्योंकि कभी-कभी कुछ डाटा जल्दबाजी में गड़बड़ हो जाते हैं। अब बात करेंगे, ये तो हमने प्रॉब्लम बता दी कि हाँ क्या प्रॉब्लम है, बुनियादी ढांचे में कितना ज़्यादा प्रॉब्लम है। अब बात करेंगे थोड़ा सा प्रोजेक्ट के डिटेल के विषय में कि हाँ बुलेट ट्रेन से क्या पॉजिटिव चीज़ें निकलेगी। हम इस बात की भी अनदेखी नहीं कर सकते कि भारत की तेज यात्रा करना एक आवश्यकता बन गई है। एक उन्नत गलियारा जो ट्रेन की मौजूदा स्थिति से तीन गुना तक तेज चलने की अनुमति देती है, भारत के रेलवे के लिए नए युग में प्रवेश करेगी। यह यात्रा समय कम करने के साथ-साथ यात्री चालन क्षमता में भी वृद्धि करेगी। अब इसमें कई सारे ऐसे फैक्टर होते हैं कि आप बता सकते हो कि कंफर्ट है, ये है, वो है, फलाना है, ठिकाना है, बट आपसे क्वेश्चन पूछा गया है तो डाटा के बजाय यहाँ पे आप थोड़ा वाइजली सेंटेंस को पुट कीजिए। इसलिए मैंने बहुत ज़्यादा फैक्ट इसमें डालने की कोशिश नहीं की है, लैंग्वेज के फॉर्म में रखा है।
आगे, यद्यपि हमारे देश की ज्यादा आबादी सामान्य बोगी में सफर करते हैं तो ऐसे में बुलेट ट्रेन का किराया वहन करना भी एक अहम सवाल है। जब कोई परिवर्तन विघटनकारी प्रतीत होती है तो इसके विरोध की संभावनाएं बढ़ जाती है। उच्च गति रेल परियोजना बुलेट ट्रेन के परिणाम स्वरूप समग्र दीर्घकालिक तथ्यों पर विचार करना महत्वपूर्ण है। हर पैराग्राफ में, हर दूसरे पैराग्राफ में हम सवाल उठाते हुए चल रहे हैं कि ये ये चीज है, ये ये चीज है और बुलेट ट्रेन लाना सही है कि नहीं है। तो यहाँ तक हमने ये डिस्कस कर दिया है कि ये प्रॉब्लम है देश में और इनके आने से ये चीजें हो सकती हैं। ज्यादा आबादी जो है जनरल बोगी से चलती है तो किराया कहाँ से वहन करेगी, ठीक है। अब जो आप कंक्लूजन दोगे वो हमेशा पॉजिटिव वे में दो, कभी भी निगेटिव वे में कुछ भी कंक्लूजन देना उचित नहीं होता है, ठीक है। और वर्ड लिमिट बहुत हो, ज़्यादा हो गई है तो मैं सिर्फ सिंगल लाइन में इसे कंक्लूड कर रहा हूँ। इस रेलवे लाइन को लगाने की लागत निषेधात्मक हो सकती है, पर भविष्य में लाभ लागत के समान हो जाएगा। तो जो कंक्लूजन है वो उसमें मैं सिर्फ इतना बताने की कोशिश कर रहा हूं कि जो अभी बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट हम स्टार्ट कर रहे हैं इसकी लागत बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर भविष्य में देखें लंबे समय में तो जो लाभ है ना वो लागत के बराबर हो जाएगा। इसी बात के साथ आप कंक्लूड कर दीजिए निबंध को। सो अभी के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे लेटर के साथ। अगर मैं कोई एक्स्ट्रा निबंध दे दूं अगर कल परसों में तो आपके लिए बोनस होगा। Thank you, bye bye.